हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल आज किसी भी प्लांट के बारे में कोई भी बात नहीं करूंगी क्योंकि स्वास्त थोड़ा सही नहीं है और आज हम बस ऐसे ही अपने गार्डन में लगे कुछ प्लांट जो पहले से ही हैं पुराने कोई प्लांट में अभी नहीं लाई हूँ आप लोगों ने विंटर की जो प्लांट हैं वो ले आये होंगे उनकी तैयारी सुरू कर दी होगी मैंने अभी कुछ भी नहीं किया है और कोई भी नया प्लांट में नहीं लाई हूँ विंटर में विंटर के लिए तो अभी समय नहीं मिल पार ये मेरे पुराने ही लगे हैं और हल्दी हैं लग फ्लावरिंग हो रही है किसी में और इस बार मुसंडा में बहुत फ्लावरिंग हुई है मतलब अतार फ्लावरिंग जब से स्टार्ट हुई है तब से फ्लावरिंग अभी तक होने में है फरवरी से इसमें थोड़ा हो जाएगा और वाइट व महीने छोड़के बागी पूरी साल बर इसमें फ्लाورिंग होते ती है यह देखिए फूप गुच्छों में फ्लाورिंग होती है और बहुत सुन्दर दूर से देखने में बहुत सुन्दर लगता है मुसंडा की मेरे पार तीन वराइटी है फ्रेंडस और सबसे बढ़ा यही है ये थोड़ा जमीन पे लगा हुआ है और बाकी प्लांट आओ फ्लावरिंग अभी जादा नहीं हो पा रही है क्योंकि ये नीचे इंडोर में है तो जितनी इनको सनलाइट मिलती है उतना ही ये फ्लावरिंग स्टार्ट कर पाते हैं अभी मैं इनको थोड़ा जगा चेंज करूँगी यह एक जो रहा है इसमें तीन से चार फ्लावर खेले होए थे और यह सारे इंडोर प्लांट है जो अच्छे से चल रहे हैं और इसमें बहुत धीरे फ्लावरिंग हो रही है इस रेड एक जो रहा में सिंगोनियम है और यह है परपल हार्ट जिसमें काफी त्री मंत से लगाता है इसमें फ्लावरिंग हो रही है और बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग के उस साइट है जि मैं दिखाने पा रही हूं और इसमें काफी मैंने इसका वीडियो भी बनाया हुआ था तो इसमें बहुत ज़्यादा फ् एक से दो घंटे की सनलाइट मिलती है बस इससे ज्यादा नहीं सारे प्लांट इंडोर के हैं जो फ्लावरिंग वाले हैं वो भी इस समय अच्छी फ्लावरिंग यह देखी कटिंग लगाई थी और वो कटिंग अभी से अक्सस रही है बहुत अच्छे से लग जाती है यह इसमें फ्लावरिंग हुई थी वाइट कलर के फूल आते हैं इसमें और मांसून सीजन में ही यह फ्लावरिंग के प्लांट दो वराइटी होती है और यह इस समय एवनिंग का टाइम है तो थोड़ा सा साफ नहीं दिख रहा है चाया के कारण यह मेरे सारे इंडोर प्लांट एरिका पाम बहुत हेल्दी टैनियर कंप्लीट हो चुके हैं एरिका यह दोनों प्लांट को टैनियर हो चुके हैं मेरे सबसे पुराने जो प्लांट हैं मेरे गार्डन में जिन से मैंने स्टार्ट किया था तो वो मेरा एरिका पाम और वोगन विला प्लांट हैं जो बहुत 10 से 12 साल पुरा नहीं तब मेरे को इतना सौक नहीं था लेकिन था प्लांट्स रखने का सौक था लेकिन इतना ज़्यादा नहीं था कि मैं उनको 24 गंटे उनके पीछे लगे रहूं लेकिन फिर भी अब मुझे थोड़ा सा इन में अच्छा लगता है अपने प्लांट्स के बीच रहना सभी को अच्छा लगता है और फिर धीरे धीरे ये मेरा छोटा सा एक मैंने जगा बनाई है इसमें छोटे-छोटे बॉटल और छोटे बे कंटेनर जो खाली डब्बे होते हैं पेंट के दवाई के कोई भी उसमें मैं ये इंडोर प्लांट लगा देती हूँ जैसे कोलियस के और ये रियो प्लांट और जो भी इसमें परपल हाट और इनकी कटिंग सिंगोनियम तो ये सारे कटिंग छोटे-छोटे डिबों में लगाने से ये अच्छे भी लगते हैं और काफी चलते भी हैं तो इनसे अच्छा भी लगता है लूग भी अच्छा लगता है और काफी सुन्दर भी ये दिखते हैं ये मेरे रिबन प्लांट है ये बहुत ज्यादा बढ़ गए थे तो मैंने इनको पेंट अब डा दिया बीच में यूका प्लांट लगा रिखा मुस्किल से एक दो घंटे की इससे ज़्यादा नहीं आपाती तो फिर अब बहुत अच्छे से चल रहे हैं और एरिका पाम काफी हेल्दी है अगर आपका अभी एरिका पाम के उपर मैंने पहले भी बनाया था तो अभी मैं फिर से बनाऊंगी कुछ टाइम बाद और गार्डन बहुत बड़ा नहीं है ये नीचे जगह हमारे ग्रांट फ्लोर पे कम है तो इतना सा ही है तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा और यहां तक सपोर्ट बनाए रखने के लिए धन्यवाद और आप बने रहिए वीडियो को लाइक करिए कमेंट करिए थोड़ा सा स्वास्त ठीक नहीं है जल्दी ही मिलती हूँ अगले वीडियो में तब तक अपना साथ बनाए रखना फ्रेंड्स ऐसे ही सपोर्ट करिए और वीडियो को वाच करते रहिए कोई कमें हो तो जरूर बताईए आप सभी का धन्यवाद थैंक यू सो मच